नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Phle Dekho Phle Sikho YouTube channel में स्वागत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही जो घंटे का आइकन है इसको भी दबा के ऑन कर ले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी किसान भाइयों का हमारे YouTube channel Phle Dekho Phle Sikho में बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं जीत के बाद मोदी सरकार का महिलाओं को दिए जाने वाला एक बहुत ही बड़ा तोहफा जो है देख सकते हैं, जिसका नाम है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता है कि नरेंद्र मोदी जी द्वारा महिलाओं के लिए एक बहुत ही अच्छी योजना की शुरुआत की गई थी, जिसका नाम था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। तो दोस्तों आज मैं इस योजना के बारे में एक बहुत ही बड़ी अपडेट हमारे सामने निकल के आई है। जैसा कि आप सभी पत को भाई बहनों को पता है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का जो महत्वपूर्ण जो टारगेट था वो ग्रामीण महिलाओं को Free गैस कनेक्शन देने की यहाँ पे बहुत ही अच्छी योजना थी मोदी सरकार की। दोस्तों जो काफ़ी अच्छी कारगर सिद्ध हुई, जिसका परिणाम आप लोकसभा चुनाव 2019 के अंतर्गत देख सकते हैं। मोदी सरकार पूर्ण बहुमत के साथ एक बार फिर से सत्ता में आई है। तो दोस्तों देख सकते हैं जीत के बाद दोबारा से मोदी सरकार ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत जो भी महिलाएं हैं सभी महिलाओं को Free गैस कनेक्शन देने की बहुत ही बड़ी घोषणा यहाँ पे की है। तो आज मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि किस तरीके से सभी जो महिलाएं हैं जिनको इस योजना का लाभ मिल चुका है वो भी, और जिन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिला है वो महिलाएं भी किस तरीके से इस योजना का जो लाभ है उठा सकती है। दोस्तों दोबारा से इसके जो फॉर्म है ऑनलाइन होना स्टार्ट हो चुके हैं। कहाँ से आपको फॉर्म भरना है, किस तरीके से आप इस योजना का लाभ जो ले पाएंगे, तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरीके से आप Free में गैस कनेक्शन ले सकते हैं, वो भी बिना किसी शुल्क के, एकदम निःशुल्क। तो दोस्तों आपसे एक छोटा सा आग्रह करूँगा, किसी तरीके की सरकारी योजनाओं से संबंधित पल पल की अपडेट हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देखना चाहते हैं तो दोस्तों अभी इस वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्राइब आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है उसको दबा के हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही दोस्तों लेटेस्ट नोटिफिकेशन या अगले वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब के आगे एक छोटे से घंटे का आइकन आपको दिखाई दे रहा होगा, उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि जैसे ही कोई भी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आए, जैसे नेक्स्ट कोई योजना आए तो उसका वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे अपने मोबाइल फ़ोन पर बिल्कुल Free में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और आपसे बात करते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को लेकर क्या बड़ी अपडेट हमारे सामने निकल के आई है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी भाई बहनों को पता है कि मैं लाइव प्रूफ के साथ आपके सामने हाजिर होता हूं, बिल्कुल पुख्ता सबूतों के साथ। तो देख सकते हैं जी जागरण की ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पाँच के जी गैस कनेक्शन। उसके बाद आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं पीएम मोदी की उज्ज्वला योजना के तहत अब मिलेंगे पाँच किलो के सिलेंडर। दोस्तों 28 मई 2019 की ये अपडेट है। आप देख सकते हैं उज्ज्वला योजना के तहत पाँच किलो के जो सिलेंडर है वो महिलाओं को दिए जाने की यहाँ पे घोषणा की गई है। इस योजना के तहत सोलह सौ रुपये के सपोर्ट के साथ गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले सभी परिवारों को गैस कनेक्शन दिए जाते हैं।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, नई दिल्ली 2000 साल 2016 में उत्तर प्रदेश से शुरू हुई प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना ने ग्रामीण महिलाओं का जो जीवन है बहुत ही आसान बनाया है। यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में ये जो योजना है बहुत ही अच्छी कारगर सिद्ध हुई है। इस योजना से लोकसभा चुनाव में भाजपा भाजपा जो जीत है, एनडीए सरकार को ग्रामीण महिलाओं के वोट जो है काफ़ी मात्रा में मिले और पार्टी ने अपने बड़े अंतर से अपनी जो जीत है एक बार फिर से कायम रखी है। इसका कारण इस प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत ग्रामीण महिलाओं को बहुत ही अच्छी तरीके से धुएँ से निकालकर उन्हें अच्छी ज़िंदगी जीवन यापन करने का एक बार मौका दिया मोदी सरकार ने। तो इस बार एक बार फिर से जो ग्रामीण महिलाएँ हैं उन्होंने एक बार मोदी सरकार को दोबारा से मौका दिया है। बताया जा रहा है कि जल्द बनने वाली नई मोदी सरकार छोटे पाँच किलो के गैस सिलेंडर के वितरण और उपयोग पर ध्यान केंद्रित करेगी। यानी कि दोबारा से सभी महिलाओं को पाँच के जी जो फ्री सिलेंडर है, गैस सिलेंडर, वो देने की यहाँ पे बात कही जा रही है। तो देख सकते हैं इस योजना के तहत सोलह सौ रुपये के सपोर्ट के साथ गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को गैस कनेक्शन दिए जाते हैं। एलपीजी कनेक्शन परिवारों की महिला सदस्य के नाम पर दिया जाता है, यानी कि राशन कार्ड में जो महिला सदस्य होती है, जो महिला मुखिया होती है, उस महिला सदस्य के नाम पर गैस कनेक्शन दिया जाता है। आधारिक सूत्रों ने कहा कि इस योजना के तहत लक्षित आठ करोड़ कनेक्शन नई सरकार बनने से पहले सौ दिन में देगी। यानी कि जैसे ही आप सभी को पता है कि इकतीस मई को मोदी सरकार ने शपथ ग्रहण कर ली है और इनका पहला जो टारगेट है मात्र सरकार बनने के सौ दिन के अंतर अंतर्गत सभी जो महिलाएँ हैं उनको आठ करोड़ परिवारों को गैस कनेक्शन जो फ्री में दिए जाने की यहाँ पे बात कही गई है, स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं। अब सात करोड़ उन्नीस लाख कनेक्शन दिए जा चुके हैं। अब तक दोस्तों लगभग सात करोड़ उन्नीस लाख जो कनेक्शन है उज्ज्वला योजना के तहत वितरण किए जा चुके हैं। यानी कि तीस मई के बाद सौ दिन के अंदर अंदर, यानी कि लगभग हम माने तो सवा तीन महीने, यानी कि देख सकते हैं इक्यासी लाख गैस कनेक्शन और बांटे जाएंगे। इस बार यह लक्ष्य पूरा हो जाने के बाद इस योजना के तहत पाँच किलो के छोटे सिलेंडर का इस्तेमाल अनिवार्य किए जाने का यहाँ पे अनुमान है, ताकि इसकी देश भर में इसकी जो उपलब्धता है वो सुनिश्चित की जा सके और एलपीजी रिफिल्स को बढ़ावा मिल सके। उज्ज्वला के तहत दिए जाने वाले औसत एलपीजी सिलेंडर की रिफिल साल में तीन बार होती है, जबकि राष्ट्रीय औसत एक वर्ष में आप ज़्यादा से ज़्यादा सात बार जो सिलेंडर है उसकी रिफिल करवा सकते हैं, यानी कि सात बार सिलेंडर भरवा सकते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र के ऑयल मार्केटिंग कंपनी के अधिकारी ने बताया कि सिलेंडरों की कीमत एक बड़ा कारक है, क्योंकि रिफिल में 100 प्रतिशत सब्सिडी नहीं मिलती है। स्कीम के तहत छोटे सिलेंडरों के इस्तेमाल से यह बदल सकता है।
आप सभी को पता है कि जो बड़ा सिलेंडर आता है उसका वेट जो है चौदह पॉइंट दो के जी आता है। इसमें बारह रिफिल की घरेलू सीमा के भीतर खरीदते समय सात सौ बारह रुपये का आपको भुगतान करना होता है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र योजना के तहत महिला ग्राहक के खाते में दो सौ पचास, सॉरी, दो सौ पंद्रह रुपये जो है सब्सिडी के रूप में डायरेक्ट महिला के अकाउंट के अंतर्गत ट्रांसफ़र किए जाते हैं। लेकिन दोस्तों उसकी जगह आप देख सकते हैं जब पाँच किलो गैस सिलेंडर का उपयोग किया जाएगा तो उसके अंतर्गत क्या बेनिफिट है। पाँच किलो गैस सिलेंडर के मामले में रिफिल की वर्तमान जो लागत है करीब दो सौ साठ रुपये में आपका जो पाँच के जी का सिलेंडर भरा जाएगा, जिसमें करीब अस्सी रुपये की सब्सिडी आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हैं उससे ज़्यादा आपको यहाँ पे सब्सिडी मिलने वाली है। तो दोस्तों इस कारण से जो मोदी सरकार है चौदह पॉइंट दो किलो गैस सिलेंडर की जगह पाँच के जी गैस का जो सिलेंडर है वो वितरण करने की योजना लेके आ रही है। पेट्रोलियम मंत्रालय के अध्ययन से पता चला है कि चौदह पॉइंट दो किलो के सिलेंडर को भरवाने की कीमत अधिक होने के बावजूद, अधिक होने की वजह से जो बीपीएल परिवार हैं, जो गरीब परिवार हैं, वो कम संख्या में एलपीजी सिलेंडरों का उपयोग करते हैं, क्योंकि उनके पास चौदह पॉइंट दो के जी सिलेंडर भरवाने के पैसे जो है नहीं होते हैं। तो चौदह पॉइंट दो किलो सिलेंडर भरवाने की अधिक कीमत होने के वजह से जो बीपीएल परिवार हैं, जो गरीब परिवार हैं, वो इस कम संख्या में सिलेंडरों का उपयोग करते हैं, क्योंकि उनके पास पर्याप्त पैसे नहीं होते हैं चौदह पॉइंट दो किलो सिलेंडर भरवाने के। तो उसके मद्देनज़र रखते हुए पाँच किलो के सिलेंडर के मामले में उसे रिफिल कराने में जो लागत नियमित सिलेंडर की कीमत है उससे एक तिहाई, इससे यानी कि पाँच के जी का जो सिलेंडर है उसके पैसे कम देने पड़ेंगे रिफिल के, और जो चौदह पॉइंट दो के जी का सिलेंडर होता है उसके ज़्यादा पैसे देने होते हैं। इस कारण से जो गरीब परिवार हैं उनकी कम आमदनी होने के कारण वो पर्याप्त रूप से इस योजना का लाभ नहीं पा, ले पा रहे हैं। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए जो गरीब परिवारों के लिए पाँच के जी सिलेंडर जो है वितरण किए जाएंगे। इससे परिवारों को उज्ज्वला योजना के तहत दिए जाने वाले गैस कनेक्शन का जो उपयोग है उसे बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। तो दोस्तों ये मोदी सरकार का बहुत ही अच्छा कदम है। अगर आप भी इस बात से सहमत है कि चौदह पॉइंट दो किलो की जगह पाँच किलो गैस सिलेंडर का बहुत ही अच्छी स्कीम है, तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें और जिन भाई बहनों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरीके की सरकारी योजनाओं से संबंधित नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नए लेटेस्ट और ताज़ा अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी भाई बहन बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल Phle Dekho Phle Sikho में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, जय जवान, जय किसान।